Hello friend, welcome to another video. तो फ्रेंड आज के वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे pidilite industries के स्टॉक को। तो फ्रेंड मैंने आपके सामने pidilite industries का वीकली चार्ट लगा दिया है। अगर मैं करंट टाइम पे स्टॉक की प्राइस की बात करूं तो स्टॉक की प्राइस चल रही है 2480 के आसपास। तो फ्रेंड जिस प्राइस पे भी स्टॉक ट्रेड कर रहा है उस प्राइस पे शेयर ने मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया हुआ है। तो फ्रेंड अभी आपके पास शानदार मौका है इस Multibegr share में पोजीशन बनाने के लिए। तो फ्रेंड अगर मैं यहाँ पे शेयर के लिए एक सपोर्ट जोन ड्रॉ कर दूँ तो आपको दिखेगा कि शेयर के लिए ये सपोर्ट जोन है। अगर मैं शेयर के लिए ऊपर एक रेजिस्टेंस जोन ड्रॉ कर दूँ तो आपको ऊपर दिखेगा कि शेयर के लिए ये रेजिस्टेंस जोन है। यहाँ पे शेयर मल्टीपल टाइम सपोर्ट लेता है और उसके बाद शेयर में यहाँ से फ्रेश रैली देखने के लिए मिल जाती है। तो फ्रेंड साथ में मैंने यहाँ पे असेंडिंग ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ कर रखी है। इस ट्रेंड लाइन पे शेयर ने मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया हुआ है। आप प्रीवियस चार्ट में देख सकते हैं फ्रेंड, शेयर ने यहाँ पे भी सपोर्ट लिया था और यहाँ पे भी सपोर्ट लिया है और यहाँ पे भी सपोर्ट ले रहा है। अगेन शेयर इसी जगह पर फिर से सपोर्ट लेते हुए दिख रहा है। तो फ्रेंड साथ में मैंने शेयर के लिए 100 डेज का मूविंग एवरेज भी लगा रखा है। तो आपको दिखेगा कि शेयर ने मल्टीपल टाइम 100 डेज के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया हुआ है। तो करंट टाइम पे भी शेयर अपने 100 डेज के मूविंग एवरेज के आसपास ट्रेड कर रहा है फ्रेंड। तो मेरे अकॉर्डिंग शेयर में यहाँ से रिवर्सल आ सकता है, क्योंकि मैंने आपको बता दिया शेयर के लिए यहाँ पे हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी है और जो मैंने असेंडिंग ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है इसका सपोर्ट भी दिख रहा है और यहाँ पे 100 डेज का मूविंग एवरेज का भी सपोर्ट भी दिख रहा है। अगर मैं प्रीवियस 2 वीक को देखूँ फ्रेंड तो यहाँ पे करंट वीक में और प्रीवियस वीक में अच्छी खासी कैंडल बनती हुई दिख रही है। तो फ्रेंड मेरे अकॉर्डिंग शेयर ने यहाँ पे अपना बेस बना लिया है। यहाँ से शेयर में फिर से फ्रेश रैली देखने के लिए मिल सकती है। तो फ्रेंड अगर मैं आपको एक जोन ड्रॉ करके दिखाऊं, शेयर उसी जोन में ट्रेड कर रहा है तो आप देख सकते हैं शेयर के लिए नीचे वाला जोन बिल्कुल शेयर के लिए सपोर्ट की तरह काम कर रहा है और ऊपर वाला जोन शेयर के लिए रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। तो फ्रेंड इस टाइम पे भी शेयर आपको अपने सपोर्ट पे मिल रहा है। तो यहाँ से आपके जो टारगेट रहेंगे शेयर के लिए इसके रेजिस्टेंस जोन तक रहेंगे और ये रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है 2740 के आसपास। तो फ्रेंड साथ में मैंने शेयर के लिए RSI indicator भी लगा रखा है। तो आप RSI indicator में देख सकते हैं शेयर की RSI 46 के आसपास चल रही है फ्रेंड। तो फ्रेंड बीच में RSI 40 के आसपास भी आ गई थी। तो जब भी शेयर की RSI weekly chart में 40 के आसपास आती है उसके बाद शेयर में हमको रिवर्सल ज़रूर देखने के लिए मिल जाता है। तो फ्रेंड इस बार भी ऐसा हो सकता है कि जब शेयर की RSI ऊपर को जाएगी तो शेयर का प्राइस भी ऊपर की ओर जाएगा और आपको आपका टारगेट यहाँ से मिल जाएगा। तो फ्रेंड अप्रॉक्स 2 वीक पहले मैंने शेयर की डिटेल एनालिसिस करी थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर जाके उसे देखिए। तो एक बार हम शेयर की करते हैं डेली चार्ट पे एनालिसिस।
तो फ्रेंड, मैंने आपके सामने pidilite industries का डेली का चार्ट लगा दिया है। अगर मैं डेली चार्ट पे देखने जाऊं तो फ्रेंड प्रीवियस 3 डे से मुझे डेली चार्ट पे ग्रीन कैंडल बनती हुई दिख रही है। तो फ्रेंड अगर मैं यहाँ पे 100 डेज और 200 डेज का मूविंग एवरेज देखूँ तो शेयर की प्राइस 100 डेज और 200 डेज के मूविंग एवरेज से नीचे ट्रेड कर रही है। तो फ्रेंड अगर मैं शेयर की प्राइस आपको जूम आउट करके दिखाऊँ तो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कि शेयर की प्राइस अप्रॉक्स 200 डेज के मूविंग एवरेज के आसपास ट्रेड कर रही है। तो फ्रेंड साथ में मैंने यहाँ पे RSI indicator भी लगा रखा है। तो RSI indicator daily chart पे 50 के आसपास चल रहा है। तो फ्रेंड जब ये RSI 30 के आसपास आई थी तो शेयर की प्राइस अप्रॉक्स 2400 के आसपास आई थी। उसके बाद शेयर में हमको यहाँ से रिवर्सल आते हुए दिख गया है। तो फ्रेंड अगर मैं आपको पास्ट में बैक टेस्टिंग करा के दिखाऊं तो जब भी RSI 30 के आसपास आई है शेयर की, तब इसमें हमको यहाँ से रिवर्सल देखने के लिए मिल गया है। तो फ्रेंड करंट टाइम पे भी ऐसी देखने के लिए मिल रहा है कि शेयर की RSI 30 के आसपास आई, अब हमको फिर से यहाँ से रिवर्सल देखने के लिए मिल जा रहा है। तो फ्रेंड अगर आप शेयर में पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हो तो करंट प्राइस में भी शेयर में पोजीशन बना सकते हो, लेकिन करंट प्राइस में अपनी क्वांटिटी का आप यहाँ पे 30 से लेके 40% बाई करके चलिए। अगर शेयर की प्राइस में थोड़ा करेक्शन होता है, जो आपका सेकंड सपोर्ट निकल के आ रहा है 2440 के आसपास, आप यहाँ पे फिर से 30 से 40% क्वांटिटी को बाई करके चलिए। अगर शेयर की प्राइस में और करेक्शन हो जाता है और शेयर की प्राइस आपको मिलती है 2400 के आसपास, तो यहाँ पे भी आप अपनी क्वांटिटी का 30 से लेके 40% बाई करके चलिए फ्रेंड। तो फ्रेंड अगर आप शेयर में पोजीशन बनाते हो, अगर मैं आपकी बाइंग प्राइस करंट लेवल पे ले लूँ तो यहाँ से आपको फर्स्ट टारगेट में अप्रॉक्स यहाँ पे 5% का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा और आपका टारगेट होगा 2590 के आसपास। तो फ्रेंड अगर आपको मैं नेक्स्ट टारगेट बताऊं तो नेक्स्ट टारगेट में शेयर में आपको यहाँ पे 10% के आसपास प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा और आपका टारगेट होगा 2740 के आसपास। तो फ्रेंड अगर मैं आपको थर्ड टारगेट बताऊं तो थर्ड टारगेट में अप्रॉक्स आपको यहाँ पे 15% का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा और आपका टारगेट होगा 2840 के आसपास। तो फ्रेंड अगर आपको मैं नेक्स्ट टारगेट बताऊं तो नेक्स्ट टारगेट में शेयर में अप्रॉक्स आपको यहाँ पे 18% का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा और आपका टारगेट होगा 2930 के आसपास। तो फ्रेंड जिस प्रकार से कंपनी के रिजल्ट आ रहे हैं तो मुझे लगता है कि आने वाले समय में यहाँ से शेयर का ब्रेकआउट हो जाएगा और शेयर में फिर से रैली देखने के लिए मिल सकती है। तो फ्रेंड अगर आप शेयर में पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हो तो एक बार खुद की रिसर्च करिए, चाहे तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी कंसर्न कर सकते हैं। तो फ्रेंड जल्दी ही मिलते हैं एक बार फिर से न्यू वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।